अजिए फिफ्ट का फिफ्ट जो है ये थोड़ा सा अलग है और बढ़ा ये अच्छा कोशन है लेखो यहां पर ये एक वैलू इस इक्वल टू ये एक वैलू इस इक्वल टू ये एक वैलू दी है तो देखें दोस्तों अगर हम देखें अगर A is equal to B is equal to C होता है तो इसका मत हम का फ्रेंड राजी हों भी होगा बिर आंका फ्रेंड राजू है दोस्तका दोस्त इसका मतनर कीसी के सिंट कह रखिते हुए हम दो दो वैलू को लेंगे और equation find करेंगे तो सबसे पहले हम लेते हैं x plus y minus 8 upon 2 is equal to x plus 2y minus 14 upon 3 पहले हमने इन दो दो equation को ले लिया इसको उदर भेजेगे तो 3 जो है upon में है तो multiply में चला जागा तो 3 multiply by x plus y minus 8 is equal to 2 multiply by x plus 2y minus 14 तो यह हो जाएगा 3 into x 3x यह 3y और यह हो जाएगा minus 24 उसके बाद यह हो जाएगा भी 2x यह हो जाएगा 4y और यह हो जाएगा minus 28 ओके नंबर्स को नंबर्स के तरफ लेके जाएगे तो यह हो जाएगा 3x 2x इधर प्लस में है इधर shift करेंगे तो minus 2x फिर यह plus 3y 4y इधर आएगा तो भी minus 4y हो जाएगा is equal to minus 28 24 को उधर shift करेंगे minus है तो इधर जाके यह plus हो जाएगा तो अब क्या हो जाएगा यह 3x में से 2x गए 1x बचा 4y में से 3y गए तो 1y बचा तो यहाँ पर minus y हो जाएगा और यह हो जाएगा भई 28-24 तो आता है 4 पर sign जो है बड़े नंबर का तो equation number 1 यहाँ पर हमको मिलती है अब हम लेंगे इन दो equation को score score तो आएगा x plus 2y minus 14 upon 3 is equal to 3x minus y upon 4 4 को इधर shift करो तो हो जाएगा 4 multiply by x plus 2y minus 14 is equal to 3 multiply by 3x minus y तो यह हो जाएगा 4x 4 to the 8y और यह हो जाएगा minus 56 is equal to 3 3 जा भई यह हो जाएगा 9x और यह हो जाएगा into 3y अब like term को पास में लेके आएगे तो यह हो जाएगा भई 4x यह minus 9x plus 8y यह हो जाएगा plus 3y is equal to 56 minus में तो यह आएगा plus 56 तो यह हो जाएगा 9 minus 4 minus 5x यह हो जाएगा 8 plus 3 11y is equal to 56 यह हमें equation number मिली second अब देखी यहाँ पर हम a1 a2 b1 b2 c1 c2 की value लिख लेगे तो यह हो जाएगा भई यह हो जाएगा माइनस 5 यह होगा 11 और यह होगा 56 अभी हमें पता है कि वहीं डी is equal to a1 a2 b1 b2 होता है तो दिखेंगे 1 minus 5 minus 1 11 तो 11 बन जा 11 minus यह minus minus plus हो जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा मतलब सीधा लिख लेंगे 5 बन जा 5 तो 11 minus 5 हमें मिलेगा यहाँ पर 6 तो therefore d is equal to 6 यहाँ पर हमें d की value मिल गई है अब लेंगे हम dx dx is equal to होता है c1 c2 b1 b2 c1 c2 है हमारे पास minus 4 56 और यहाँ पर है minus 1 और 11 अब यह हो जाएगा is equal to 11 फोर्जा 44 मतलब minus 44 होगा यह और यह हो जाएगा भई 56 बन जा 56 यह minus 54 और यह हो जाएगा प्लस 56 माइनस करेंगे 6-4 हो जाएगा 2 और यह 5-4 हो जाएगा भई 1 तो यहाँ पर हमें dx मिल जाएगा 12 उसके बाद हम निकालेंगे अब dy dy is equal to होगा a1 a2 c1 c2 तो a1 a2 है 1 और 5 1 और minus 5 तो यहाँ 1 minus 5 और वो है 4 56 साब करेंगे 56 बन जा 56 माइनस 5 फोर्जा 20 माइनस माइनस प्लस तो यह जाएगा प्लस 20 तो 56 माइनस 20 तो 6 0 5 माइनस 2 3 36 तो यह जाएगा भई dy is equal to मिल गया हमें 36 अब हम 6 तो यहाँ जाएगा 2 तो यहाँ पर मिलता है हमें x is equal to 2 अब लेंगे d sorry अब लेंगे y तो यह जाएगा dy अपान d और dy है 36 और यह 6 6 6 जा 36 तो हमें y is equal to मिलता है भी यहाँ पर 6 तो देखिए इस तरह से solve करना था लिख लेंगे answer solution of xy is equal to 2,6 तो इस तरह से question को solve करना था दोस्तों अगर आप इसे लिखना चाहते हैं तो please take a screenshot कर आप एंढ आपा दोस्तों ये चाहते हैं